आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
Prime TV की चुनावी यात्रा Farrukhabad आ पहुंची है और ये जमीन, ये धरती गंग, गंगा जमुना तहजीब के लिए मानी जाती है। बताया जाता है कि यहां से बहुत से ऐसे बड़े राजनेता जो हैं जिन्होंने अपनी जमीन यहां से शुरू की थी और उन्होंने देश प्रदेश में अपना नाम आ, हासिल किया। और यहां पर जो भाईचारा है उस भाईचारे के बीच इस बार का जो विधानसभा चुनाव है वो काफी अहम है, क्योंकि बताया जा रहा है कि इस बार की ये लड़ाई काफी अहम है। आ, क्योंकि इसके पहले 2017 के पहले यहां पर समाजवादी पार्टी का गढ़ रहा था, लेकिन 2017 में जनता ने अपना मूड बदला और bjp को जीत दिलाई है यहां से। हमारे साथ इस वक्त विधायक सुशील कुमार शाक्य जी मौजूद हैं, जो कि अमृतपुर विधानसभा से विधायक हैं और इस बार भी वो अपने विधानसभा की जनता के लिए उनके बीच जाकर के उनकी बाकी की समस्याओं का हल करने का बीड़ा उठाए हुए हैं। वो जहां भी जा रहे हैं जनता उनसे मिल रही है, उनसे अपनी समस्याएं बता रही है और ये बता रही है कि आपने बीते पांच साल में बहुत बेहतर काम किया है, सरकार ने बेहतर काम किया है, लेकिन इस बार रुझान क्या है, उनकी टक्कर किससे है और जनता अब उन्हें वोट क्यों दे, कौन कौन से वो प्रमुख मुद्दे हैं जिन पर अभी भी जो Farrukhabad की जो जनता है या फिर अमृतपुर की विधानसभा की ये जो जनता है उनसे खुश है और जो जनता उनसे कौन सी उम्मीद लगाकर बैठी हुई उन पर उनसे हम चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। शाक्य साहब, मैं आपसे सबसे पहले पूछना चाहता हूं कि विधानसभा का चुनाव है, आज फर्स्ट फेज की वोटिंग हो रही है। Farrukhabad और अमृतपुर विधानसभा ये सीट जहां से आप विधायक भी हैं, यहां पर जिन समस्याएं की बात हम कर रहे हैं, क्योंकि जनता के बीच जब हम जा रहे हैं तो हमें पता चल रहा है कि पांच साल पहले यहां पर जो विकास था उसकी रफ्तार बहुत धीमी थी, लेकिन बीते पांच साल में वो रफ्तार काफी तेजी से बढ़ी है। तो वो कौन कौन सी दिक्कतें थी जो समाजवादी पार्टी सरकार में या फिर उनके विधायकों ने सही तरीके से नहीं की थी और जब आप विधायक बने तो आपने उन समस्याओं पर बेहतर तरीके से काम किया?
राजेपुर क्षेत्र ब्लॉक गंगा और रामगंगा के बीच में है। अक्सर वहाँ बाढ़ आती रहती है। सन 2010 में बाढ़ आई थी, बहुत बड़ी बाढ़ थी। उस समय जो सड़कें क्षतिग्रस्त हो गई, 2017 तक उन सड़कों की मरम्मत तक नहीं हुई थी। हमने जीतने के बाद सबसे पहले कनेक्टिविटी पर ध्यान दिया। सारी सड़कें मरम्मत ही नहीं करवाई, 170 किलोमीटर नई सड़कों का भी निर्माण करवाया है। प्रधानमंत्री संपर्क मार्ग योजना से सड़कें करवाई और इसके अलावा पीडब्ल्यूडी से भी सात मीटर चौड़ी सड़कें, गांव को जोड़ने की सड़कें। आज हम कह सकते हैं कि अमृतपुर विधानसभा क्षेत्र में कोई गांव ऐसा नहीं बचा है जहां के लिए संपर्क मार्ग नहीं हो जाएगा। हो जाएगा शब्द इसलिए प्रयोग कर रहे हैं कि आठ सड़कें स्वीकृत होने के बाद आचार संहिता के कारण निर्माण कार्य प्रारंभ नहीं हुआ है।
हमारा मानना है कि जब अच्छी सड़कें होंगी, संपर्क मार्ग अच्छे होंगे, तभी गांव में उन्नति हो सकती है, विकास हो सकता है, क्योंकि किसान का जो उत्पाद है वो कम समय में, कम डीजल खर्च में पहुंचे और जब जल्दी पहुंचेगा तो उसकी कीमत उनको अच्छी मिलेगी।
अच्छा विधायक जी, सपा की तरफ से या फिर विपक्षियों की तरफ से कहा जा रहा है कि किसान काफी नाराज है, काफी परेशान है पश्चिम का, और इसी वजह से बीजेपी की जो सीनियर लीडर्स हैं वो लगातार यूपी के पश्चिम में बने हुए हैं या फिर यूपी के इस बेल्ट में बने हुए हैं जहां पर फर्स्ट फेज और सेकंड फेज में वोटिंग होनी है। उनका ये कहना है कि जो आवारा पशु हैं उनसे किसान काफी समस्याओं से जूझ रहा है, वो रात रात भर अपने घर नहीं जा पा रहा है। ये समस्या एक हो गई। दूसरी समस्या उन्होंने ये बताई कि किसान जिस तरह से महंगी बिजली हो गई या फिर सिंचाई की चीजें हो गई, उनसे भी काफी दिक्कतों भरा अपना जीवन काट रहा है। तो क्या ये बातें सच हैं? यहाँ की जो जनता है Farrukhabad जिले की या फिर उत्तर प्रदेश के पश्चिम की, ये जो किसान है क्या इन समस्याओं से जूझ रहे हैं या विपक्ष सिर्फ और सिर्फ हवा बनाने की कोशिश कर रहा है?
जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी तब तो गांव में बिजली नहीं जाती थी, सस्ती और महंगी की तो बात ही छोड़ दीजिए। अब जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, विद्युतीकरण हुआ, आज की तारीख में 18 से 20 घंटे बिजली गांव में जा रही है। जो बिजली महंगी होने की बात कर रहे हैं, उनके समय में तो बिजली का बिल लगता था, बिजली नहीं मिलती थी। तो ये कहना झूठ है। जहां तक आवारा पशुओं की बात है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जितनी बड़ी मात्राओं में गौशालाओं का निर्माण कराया है, इतना किसी सरकार ने किसी सरकार ने गौशाला तो निर्माण कराया ही नहीं है। और अभी भी गौशालाओं का निर्माण कार्य चल रहा है और अगले एक वर्ष में ये समस्या पूरी तरीके से इसका समाधान हो जाएगा। ये अस्थायी समस्या है और विशेष रूप से इस समय जो पशुपालक हैं वो जानबूझ के गायें छोड़ रहे हैं, जिससे कि सरकार को बदनाम कर सके। ये आवारा गायें खेतों में जाती हैं, चरती हैं, उसके बाद अपने मालिक के दरवाजे पे खड़े हो जाती हैं, दूध दूते हैं, फिर छोड़ देते हैं। तो ये विशेष रूप से विरोधी दलों के लोग हैं जो इस प्रकार का व्यवसाय कर रहे हैं और सरकार को बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं।
अच्छा, एक बार अगर फिर से सरकार बनती है, जिन जिन लोगों के बारे में आपने बताया है, सरकार एक बार फिर से रिपीट होती है बीजेपी की, आप फिर जीतकर विधायक बनते हैं, तो क्या ऐसे लोगों पर निगरानी रखी जाएगी, ऐसे लोगों को पकड़ा जाएगा?
बिल्कुल उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जो अपने पशुओं को छोड़ते हैं, पशुओं की टैगिंग कराई जाएगी, उसके मालिक का नाम लिखा जाएगा, हर पशु का रजिस्ट्रेशन हम करवाएंगे और अगर कोई पशु को छोड़ता है तो उसके विरुद्ध दंडात्मक कार्रवाई करने का ये हम कानून बनवाएंगे और उन लोगों को दंडित करेंगे।
अच्छा, इलेक्शन है यूपी का, फर्स्ट फेज की वोटिंग हो रही है आज। अहम चीज ये है कि लगातार जो मैनिफेस्टो है राजनीतिक दलों की तरफ से वो जारी किए जा रहे हैं। समाजवादी पार्टी ने दो दिन पहले किया, कल कांग्रेस ने किया।
सपा कह रही है कि हम रोजगार को बढ़ावा देंगे, हम बिजली देंगे, ये भी कहा गया है कि हम पेट्रोल तक दे देंगे। और कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है कि किसान समस्या में था इसलिए हमने किसानों के लिए श्वेत पत्र जारी किया है, हम बेटियों के मुद्दे पर चुनाव लड़ रहे हैं। कई सारी बातें जो हैं इन श्वेत पत्रों में, इन मैनिफेस्टोज में कही जा रही है। आप लोग की तरफ जो मैनिफेस्टो आया है वो कितना कारगर है, कितना वो काम करेगा, और जो दूसरी पार्टियों के जो मैनिफेस्टो हैं ये इसको आप किस नजर से देखते
भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा जो कहा है वही किया है। पिछला आप मैनिफेस्टो उठा के देख लीजिए, शत प्रतिशत उसके आधार पे काम किया गया है। जहां तक बात समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की है, जनता भी जानती है और वो भी जानते हैं कि उनकी सरकार नहीं आने वाली है और इसलिए वो कोई भी घोषणा कर दें। उन्होंने घोषणाएं तो पहले भी बहुत सी की थी। जब हम लोग राम मंदिर का प्रयास कर रहे थे तब वो विरोध कर रहे थे, गोली चलवा रहे थे। अब वो कह रहे हैं हम भी राम भक्त हैं, हमारी सरकार बनेगी तो हम राम मंदिर बनवा देंगे। तो ये जो समाजवादी पार्टी की घोषणा, ये हमेशा घोषणा रही है। इनके सरकार में जो साइकिल बटी हैं उसमें भी 200-300 रुपए दे के साइकिलें बांटी गई हैं। उनके जमाने में जो लैपटॉप का वितरण हुआ वो भी पैसे लेके हुआ। हमारी सरकार में तो जो भर्ती हुई है वो कोई आरोप नहीं लगा सकता है कि एक पैसा लिया गया हो, एक पैसा रिश्वत लगी हो, निष्पक्ष सारी भर्तियां हुई हैं। भारतीय जनता पार्टी ने सबका साथ और सबके विकास के लिए काम किया है। न जातिगत भेद भेदभाव है, न धार्मिक भेदभाव है। हम जो भी करते हैं सबके लिए करते हैं और योजनाबद्ध तरीके से किसान, गरीब, मजदूर, उनके उत्थान के लिए हम प्रयास कर रहे हैं। और जो हमने घोषणाएं की हैं, जो हमारे संकल्प पत्र में है, उसका शत प्रतिशत पालन कराया जाएगा।
हैं? अच्छा, बात करी जाए इस विधानसभा की, क्योंकि अब हम आखिरी चरण पे हैं अपने इस साक्षात्कार के, इस इंटरव्यू के, तो इस विधानसभा से जुड़ा हुआ मेरा आपसे ये सवाल है कि एक बार अगर आप फिर से रिपीट करते हैं, फिर से जीतते हैं, सरकार फिर से बनती है, तो इस विधानसभा के लिए वो कौन से प्रमुख कार्य होंगे, कौन से प्रमुख काम होंगे जो सबसे पहले प्राथमिकता पे आपकी तरफ से और सरकार की तरफ से कराए जाएंगे?
सबसे पहले होगा कड़हर के पास मणियन घाट पर गंगा पे पुल, जो इस क्षेत्र की एक बहुत बड़ी आवश्यकता है। दूसरा, इस विधानसभा क्षेत्र में पर्यटन स्थल संकिसा है, जिसके विकास से पर्यटकों की बड़ी मात्रा में यहाँ पर आगमन होगा, स्थानीय लोगों को उससे रोजगार बढ़ेगा।
तीसरी आवश्यकता है राजेपुर ब्लॉक में डिग्री कॉलेज की कमी है, वहाँ पर डिग्री कॉलेज बनवाया जाएगा। दूसरा, एक Farrukhabad जिले की मांग है कि गंगा एक्सप्रेसवे टेक्निकल कारणों की वजह से वो यहाँ से दूर चला गया, तो गंगा एक्सप्रेसवे और आगरा एक्सप्रेसवे इन दोनों को लिंक करने के लिए मुख्यमंत्री से मांग भी की थी और उन्होंने यहाँ की सभा में एक्सप्रेसवे बनाने का घोषणा भी की है, तो वो एक्सप्रेसवे बनाने का हम काम करेंगे। दूसरा, राजेपुर ब्लॉक में अभी भी सड़क की चौड़ाई कम है, क्योंकि गन्ना क्षेत्र है, गन्ने की ट्राली भर के जाती हैं, वापस आती हैं, गेहूं बहुत होता है उस इलाके में, तो कुछ सड़कों को सात मीटर चौड़ा करने का हमने प्रस्ताव भी किया हुआ है और प्रस्ताव शासन में विचाराधीन है, तो उन सड़कों को हम चौड़ा करवाएंगे।
अच्छा, विधानसभा, हाँ जी।
दूसरा, जहां तक उद्योग की बात है, उत्तर प्रदेश एक बीमार प्रदेश माना जाता था, कानून व्यवस्था यहाँ की बहुत ज़्यादा खराब थी, बिजली की व्यवस्था बहुत खराब थी। अब जब से हमारी सरकार आई है तब से बिजली की व्यवस्था ठीक हुई है, इंफ्रास्ट्रक्चर में काम हुआ है, तो अब नए नए उद्योग लग रहे हैं। जब नए उद्योग लगेंगे तो उसमें लोग भर्ती होंगे, बेरोजगारों को काम मिलेगा, तो बेरोजगारी उससे कम होगी। बगैर कानून व्यवस्था ठीक किए, बगैर उद्योग लगे बेरोजगारी दूर नहीं हो सकती है।
ठीक है, विधानसभा की जनता के लिए क्या अपील करेंगे, क्योंकि फर्स्ट फेज की वोटिंग हो रही है, यहाँ पर भी वोटिंग होनी है आने वाले दिनों में, अपनी जनता के लिए क्या कहेंगे कि किस तरह से वोटिंग में हिस्सा लें और किस तरह से बीजेपी को सपोर्ट करें?
नहीं नहीं, मैं सभी से अपील कर रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी को आप लोग जिताइए। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जो काम किए हैं, जो इस देश की जो संस्कृति है, जो इस देश की मान्यताएं हैं, उनको आगे बढ़ाने का काम किया है। और मैं क्षेत्र की जनता से अपील करूंगा कि हमारे हमारी सरकार के पिछले कामों को देखते हुए और जो हमने आश्वासन दिए हैं उन पर हम पूर्णतः खरे उतरेंगे। आप सभी लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट देकर और योगी सरकार को बनवाने की कृपा करें।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए विधायक जी। तो ये थे अमृतपुर विधानसभा सीट से विधायक सुशील कुमार शाक्य, जिनका साफ तौर पर कहना है कि कई सारे ऐसे काम हैं जिन पर अभी भी नजर बनानी जरूरी है, जिन पर अगर हम जीत के फिर से आते हैं, सरकार फिर से बीजेपी की रिपीट करती है, तो उन कामों को बेहतर तरीके से किया जाएगा। जनता की सुविधा के लिए जो भी विकास कार्य है उन विकास कार्यों पर सबसे ज्यादा पैनी नजर रहेगी और इस क्षेत्र के साथ साथ, इस विधानसभा के साथ साथ पूरे Farrukhabad जिले में बेहतर तरीके से विकास किया जाएगा, रोजगार भी बढ़ाया जाएगा, इंडस्ट्रीज के लिए भी कहीं ना कहीं कुछ रोड मैप्स तैयार किए जाएंगे। और बात रही किसानों की, क्योंकि सबसे अहम मुद्दा किसानों का है, तो किसानों के लेकर भी कई सारी बातें इनकी तरफ से कही गई हैं, सरकार की तरफ से भी कही गई कि अगर फिर से सरकार रिपीट होती है तो किसानों के लिए भी बेहतर काम किया जाएगा। कैमरा पर्सन शुभम के साथ मैं नितिन, Prime TV.
आप कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।